हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपंकर, आपका बहुत बहुत स्वागत है CREATIVEDIPU चैनल पे। तो फ्रेंड फिर से आ गया नया वीडियो लेके। तो फ्रेंड देख सकते हो मेरे हाथ में एक काफ़ी एक अच्छा एक बोर्ड है जो एक एक bass treble volume controller board. और आज इस वीडियो में ये वाला बोर्ड के ऊपर बात करने वाला है, कहाँ कहाँ यूज़ में लिया जाता है, किस तरह से कनेक्शन किया जाता है, सब कुछ बताने वाला है इस वीडियो में। ऊपर से इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज के ऊपर बात करने वाला है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो चले फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को कर लो फटाफट से सब्सक्राइब और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे सिलेक्ट करो, क्योंकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन बेल आपको जल्दी मिल जाता है। चले फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, ये है हमारा मेन बोर्ड जो है कि bass treble volume कंट्रोलर। तो सबसे पहले ये जो बोर्ड है, इस बोर्ड का हाइट और लेंथ देख लेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो देख सकते हो यहाँ पे जो साइड का लेंथ यहाँ पे देखने को मिलेगा। सबसे पहले लेंथ देख लेंगे। यहाँ पे जो हम लोग को मिल रहा है वो है यहाँ पे 2.8 सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ पे जो ऊपर वाला जो हाइट है देख सकते हो, इसका जो लेंथ है यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है यह है फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये वाला हो गया टू पॉइंट एट या नाइन सेंटीमीटर और ये वा, ये वाला हो गया फाइव पॉइंट यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो गया ये बोर्ड का साइड और ऊपर वाला जो साइड है दोनों साइड का लेंथ। अगर आप इसको ऑफलाइन परचेस करने जाओगे तो थोड़ा कम पड़ेगा प्राइस और इसको ऑनलाइन परचेस करने जाओगे तो थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा। मेरे को ये पड़ा था टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ ऑफलाइन, और अगर आप इसको ऑनलाइन परचेस करना चाहते हो तो परचेस का अभी जो प्राइस चल रहा है वो आप लोग को साइड में स्क्रीनशॉट देखने को मिलेगा। ये तो हो गया इस बोर्ड का प्राइस और हाइट और लेंथ। अभी देख लेंगे इस बोर्ड का डिज़ाइन के ऊपर। तो देख सकते हो ये जो बोर्ड है काफ़ी छोटा सा एक बोर्ड है और काफ़ी अच्छा सा देखने को लग रहा है और काफ़ी कॉम्पैक्ट है। तो यहाँ पे जो वॉल्यूम के लिए यूज़ हुआ है, जो प्रीसेट यहाँ पे यूज़ हुआ है वो है बी फिफ्टी के। यहाँ पे ट्रिबल के लिए जो यूज़ है वो है बी फिफ्टी के। यहाँ पे बेस के लिए जो यूज़ हुआ है वो भी है बी फिफ्टी के। मतलब यहाँ पे तीनों जो पोटेंशियल मीटर यूज़ हुआ है वो है बी फिफ्टी के। और ऊपर से देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे रेजिस्टेंस वगैरह यूज़ हुआ है। और यहाँ पे जो पीसीबी आप लोग को देखने को मिलेगा, ये पीसीबी ग्लास फिनिशिंग के ऊपर देखने को मिलेगा और ऊपर से डबल लेयर का पीसीबी है। मतलब काफ़ी अच्छा और काफ़ी गुड क्वालिटी का ये पीसीबी है, ठीक है। ऊपर से देख सकते हो बहुत छोटा है, बहुत ही छोटा, मेरा हाथ में ऐसे ही आ रहा है, इतना छोटा है, बहुत छोटा सा एक बोर्ड है। तो उसके बाद फ्रेंड्स ये वाला बोर्ड कौन सा कौन सा एम्पलीफायर बोर्ड के साथ काम कर जाता है, तो ये जो बोर्ड है ये जितने सारे एम्पलीफायर बोर्ड होता है सबके साथ ये वाला बोर्ड यूज़ होता है। जैसे क्लास डी टाइप का कोई भी एम्पलीफायर बोर्ड, वो मोनो में हो या स्टूडियो में हो कोई बात नहीं, ऊपर से कोई हेवी टाइप का एम्पलीफायर बोर्ड हो गया, कोई भी किसी भी तरह सा कोई भी एम्पलीफायर बोर्ड है, सब तरह का एम्पलीफायर बोर्ड के साथ ये वाला जो बोर्ड है ये काम कर जाता है। ऊपर से इसके साथ कोई भी आप लोग को वोल्टेज इनपुट देना नहीं पड़ता है। तो देखो इसको कहाँ यूज़ में लिया जाता है। तो ये जो देख सकते हो ये है एक ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड। तो यहाँ पे दो स्पीकर कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो सोच लो यहाँ पे जो दो स्पीकर है, दो स्पीकर में जो मतलब जो साउंड आ रहा है वो साउंड का आप सोच लो वॉल्यूम को डिक्रीज़ करना चाह रहे हो या इंक्रीज़ करना चाहते हो तो ये वाला बोर्ड के साथ काम हो जाएगा। ऊपर से जो आ, मतलब साउंड आ रहा है उस साउंड का सोच लो आप ट्रिबल को थोड़ा कम करना चाह रहे हो और बेस को थोड़ा ज़्यादा करना चाह रहे हो तो ये वाला बोर्ड के साथ वो काम हो जाएगा। मतलब तीनों वॉल्यूम, बेस और ट्रिबल तीनों को बहुत ही अच्छे तरीके से ये कंट्रोल कर लेता है। बाद में टेस्टिंग करने के टाइम देख लेंगे नॉइज़ वगैरह, हमिंग आ रहा है कि नहीं, सब कुछ तो बाद में चेक कर लेंगे, कोई बात नहीं, वो तो टेस्टिंग के टाइम आप लोग को देखने को मिल जाएगा। देखो यहाँ पे मैं दिखाने के लिए ऐसे यहाँ पे एक ब्लूटूथ कार्ड का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे एक नॉर्मल से एक छोटा सा ब्लूटूथ मॉड्यूल है। इस मॉड्यूल में अगर सोच लो ये वाला मॉड्यूल ऑन है, मॉड्यूल के साथ फ़ोन कनेक्ट है, फ़ोन देखो फ्रेंड्स जब इस कनेक्ट रहेगा तो यहाँ आप लोग को आउटपुट मिलेगा, ऑडियो आउटपुट। तो देखो फ्रेंड्स ध्यान से देखो, यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा आर आउट, ऑडियो ग्राउंड और लेफ्ट आउट, मतलब यहाँ पे राइट, लेफ्ट और ग्राउंड तीनों आउटपुट देखने को मिलेगा। ये जो तीनों आउटपुट है, ये तीनों आउटपुट आके घुस जाएगा ये वाला बोर्ड का इनपुट में। यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे इन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे इनपुट में ये वाला बोर्ड आ जाएगा, मतलब ये वाला तीनों लाइन इसमें आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो आउट है, अभी इस बोर्ड का जो आउट है, ये वाला आउट जाएगा यहाँ पे, ये वाला बोर्ड का इन में। अगर मैं इसको इधर और इसको इधर रख दूंगा तो काफ़ी अच्छा होगा समझने में। तो यहाँ पे आएगा पहला आउटपुट, मतलब मॉड्यूल का आउटपुट, फिर आएगा इस बोर्ड का इनपुट, फिर इसका आउटपुट आएगा ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड का इनपुट में। तो इस तरह से ये कनेक्शन होता है। तो ये वाला जो हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल है, इस ब्लूटूथ मॉड्यूल में जो राइट, लेफ्ट और ग्राउंड है, इस राइट, लेफ्ट और ग्राउंड में तीनों वायर कनेक्ट कर लेंगे सबसे पहले। तो चलो कनेक्ट कर लेते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे तीनों वायर बहुत ही अच्छे तरह से कनेक्ट कर दिया। यहाँ पे जो ब्लैक कलर यूज़ हुआ है वो है ग्राउंड के लिए, यहाँ पे जो वाइट वायर यूज़ हुआ है वो है राइट साइड के लिए, यहाँ पे जो रेड कलर यूज़ हुआ है वो है लेफ्ट साइड के लिए। तो सिंपली से ये जो तीनों वायर है, ये तीनों वायर ये जो बोर्ड है इस बोर्ड का इनपुट में लग जाएगा। तो कहाँ पे कौन सा, देखो यहाँ पे मेंशन नहीं किया है कि आ, किस तरह राइट है किस तरह लेफ्ट है, ऐसा कोई मेंशन नहीं है। तो सिंपली से मैं मिडिल वाला पॉइंट में ग्राउंड लगा दूंगा और दोनों साइड में राइट लेफ्ट लगा दूंगा। तो चलो इस दोनों पॉइंट में, मतलब इस तीनों पॉइंट में ये तीनों वायर को कनेक्ट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे आ, यहाँ पे जो तीनों वायर है, इस तीनों वायर के साथ यहाँ इस बोर्ड में बहुत ही अच्छे तरह से कनेक्शन हो गया। यहाँ पे देख सकते हो सिंपली से ए वाला साइड में राइट रखा और ए वाला साइड लेफ्ट रखा और मिडिल में ग्राउंड है। तो ये वाला दोनों कनेक्शन हो गया। तो फ्रेंड्स अभी करना क्या है, अभी देखो फ्रेंड्स ये वाला जो हमारा वॉल्यूम बेस्ड ट्रिबल कंट्रोलर है, इस बोर्ड के साथ हमारा ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड को कनेक्शन करना है, ठीक है। तो देखो ये वाला बोर्ड के साथ मेरे को ये वाला एक कनेक्टिंग वायर मिला था, ये वाला कनेक्टिंग वायर मिल गया, तो इसलिए बहुत और भी आसान हो गया इसका कनेक्शन करने के लिए।
अगर आपके पास ये वाला कनेक्टिंग वायर नहीं है तो किस तरह से करोगे वो भी मैं बता दे रहा हूँ, बहुत सिंपल है। ये वाला एम्पलीफायर बोर्ड के ऊपर अगर वीडियो देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन में एक वीडियो आ रहा है, उसको आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आपके पास कनेक्टिंग वायर नहीं है तो फिर भी कोई बात नहीं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीनों जो कनेक्टिंग मतलब पॉइंट है, यहाँ पे मिडिल वाला ग्राउंड है और यहाँ पे जो ये वाला रेड वाला लेफ्ट था तो लेफ्ट के साथ लेफ्ट और राइट के साथ राइट। तो सिंपल से यहाँ पे तीनों वायर कनेक्ट कर लेना होगा। इस तीनों वायर को बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पे देख सकते हो इनपुट में ग्राउंड और एल और आर है, तो ए वाला ग्राउंड एल और आर, ए वाला मतलब एम्पलीफायर बोर्ड में एल और आर ग्राउंड में लगा देना होगा। तो मेरा पास तो है कनेक्टिंग वायर, तो इसलिए काम और भी आसान हो गया। तो सबसे पहले यहाँ पे कनेक्टिंग वायर को लगा देते हैं और उसके बाद ए वाला वायर को यहाँ पे लगा देते हैं। तो इसी के साथ इसका जो छोटा सा कनेक्शन है, बहुत सिंपल सा कनेक्शन है, तो इस तरह से ये जो कनेक्शन है कंप्लीट हो जाता है। तो चलो ये वाला एम्पलीफायर बोर्ड में पावर सप्लाई और स्पीकर लगाने के बाद किस तरह से आउटपुट मिलता है वो देख लेंगे। और ये वाला ब्लूटूथ मॉड्यूल में पावर सप्लाई देने के लिए आप लोग को करना क्या होगा, यहाँ पे आप 3.7 वोल्ट का लिथियम आयन बैटरी यूज़ कर सकते हो। ऊपर से आप जो 7805 का वोल्टेज रेगुलेटर आईसी है उसको आप यूज़ कर सकते हो। तो मैं ये ब्लूटूथ मॉड्यूल में पावर सप्लाई देने के बाद और ये वाला एम्पलीफायर बोर्ड में पावर सप्लाई देने के बाद इस जो हमारा बोर्ड है इस बोर्ड को टेस्टिंग कर लेंगे, इसका हमिंग वगैरह नॉइज़ वगैरह सब कुछ बताएंगे। तो चलो टेस्टिंग कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल है इसमें पावर सप्लाई दे दिया, यहाँ पे बीटी मोड में ऑन है। और ऊपर से यहाँ पे जो हमारा ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड है इसमें भी पावर सप्लाई दे दिया। देख सकते हो यहाँ पे जो एलईडी है वो ग्लो कर रहा है। तो देख सकते हो यहाँ पे मैं तीन जो हमारा potentiometer है तीनों जो नॉब है इसको लगा दिया, ठीक है। यहाँ पर रेड है शायद वॉल्यूम के लिए है, ये वाला ग्रीन कलर के है treble के लिए और येलो कलर बेस के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है ब्लूटूथ के साथ हमारा एक फ़ोन को कनेक्ट कर दिया। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक एन सी सॉन्ग लगा रहा हूँ और लगाने के बाद यहाँ पे जो फ़ोन से साउंड को एकदम फुल कर दिया, ठीक है। तो अब इसको साइड में करते हैं। साइड में करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड है इसमें राइट और लेफ्ट का दोनों स्पीकर का वॉल्यूम को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। तो ये वाला जो एक स्पीकर लगा हुआ है ये वाला है लेफ्ट साइड के, तो लेफ्ट साइड का जो साउंड है इसको एकदम फुल कर देते हैं, ठीक है, कर दिया फुल। तो अभी आते हैं यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोलर में। तो सबसे पहले यहाँ पे जो रेड मतलब वॉल्यूम को इंक्रीज़ करते हैं, देख सकते हो। आ, तो देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज़ कर दिया तो वॉल्यूम बहुत ही अच्छा तरीके से इंक्रीज़ और डिक्रीज़ हो रहा है, ठीक है, देख सकते हो। तो अभी क्या है, बेस को थोड़ा बेस को एकदम फुल करते हैं और वॉल्यूम को फुल करते हैं।
Here we go.
तो देख सकते तो देख सकते हो वॉल्यूम तो बहुत अच्छे तरह से आ, काम कर रहा है, उसके साथ बेस भी बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और अभी देखो एकदम पूरा ज़ीरो है, मतलब जितने सारे नॉब है सबको ज़ीरो कर दिया। यहाँ पे देख सकते हो वॉल्यूम नहीं आ रहा है, एकदम शांत हो रहा है। ऊपर से यहाँ पे नॉइज़ भी एकदम बहुत ही मतलब बहुत ही कम नॉइज़ आ रहा है, मतलब एकदम ना के बराबर नॉइज़ आ रहा है, देख सकते हो बहुत कम नॉइज़ आ रहा है। तो चलो अभी ट्रिबल को इंक्रीज़ करते हैं और बेस को एकदम ज़ीरो में रखते हैं। तो देख सकते हो बहुत ही अच्छा तरीके से यहाँ पे हाई फ्रीक्वेंसी और लो फ्रीक्वेंसी बहुत ही अच्छा तरीके से कंट्रोल हो रहा है। तो चलो अभी तीनों को एकदम थोड़ी बहुत मतलब कॉम्प्रोमाइज़ करके देखते हैं कितना अच्छा खासा साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स लास्ट में मैं एक ही बात बताऊंगा कि ये वाला जो बोर्ड है, इस बोर्ड को ये वाला एम्पलीफायर बोर्ड के साथ लगाने के बाद मेरे को लगा कि जो मेन वॉल्यूम है, मतलब जो मेन मास्टर वॉल्यूम है, जो वॉल्यूम है वो थोड़ा डिक्रीज़ हो रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा डिक्रीज़ हो रहा है। मतलब मेरे को लग रहा है कि डायरेक्ट चला के देखा तो साउंड बहुत बहुत ज़्यादा हाई था और इसको लगाने के बाद थोड़ा तो डाउन हुआ है, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा वॉइस जो साउंड है उसको थोड़ा लो हुआ है। लेकिन यहाँ पे लो हुआ तो हुआ, लेकिन इसमें जो साउंड का क्वालिटी आ रहा है ना, तो जो क्वालिटी आ रहा है बहुत ही बढ़िया क्वालिटी आ रहा है। और इसमें क्वालिटी के साथ साथ जो हम यहाँ पे देख सकते हो नॉइज़ वगैरह नहीं आ रहा है। सबसे बड़ा बात कि यहाँ पे देखो हमिंग तो नहीं हो रहा है, सबसे पहला बात। दूसरा यहाँ पे नॉइज़ भी एकदम लो है, देख सकते हो बहुत ही कम नॉइज़ आ रहा है, लेकिन साउंड जो वॉल्यूम है वो थोड़ा लो है, थोड़ा लो है आ, मेरे को लग रहा है। तो देख सकते हो फ्रेंड आज के वीडियो कुछ यहाँ तक था। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, नहीं लगा तो फ्रेंड डिसलाइक कर सकते हो। डिसलाइक क्यों कर रहे हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।